Hey guys, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। आज हम लोग Test-78 के अंतर्गत UPSC Prelims से संबंधित भारतीय राज्य व्यवस्था एवं शासन के प्रश्नों को देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं हमें क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। आज का पहला प्रश्न है, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इसे राष्ट्रपति पर महाभियोग जैसे अत्यंत महत्वपूर्ण विषयों पर चर्चा करने हेतु प्रस्तुत किया जाता है। यह संसदीय प्रक्रियाओं में एक भारतीय नवाचार है। देखिए, ध्यानाकर्षण प्रस्ताव जो है यह संसद में किसी सदस्य द्वारा अविलंबनीय सार्वजनिक महत्व के मामले पर मंत्री का ध्यान आकर्षित करने और उस मामले पर उनसे एक आधिकारिक वक्तव्य प्राप्त करने हेतु प्रस्तुत किया जाता है। तो अवलंबनीय जो सार्वजनिक महत्व के मामले हैं इनमें देश के किसी भाग में अशांति, सीमा संकट, रेलवे दुर्घटना, सार्वजनिक उपक्रमों के बंद होने के मामले वगैरह ये सब आ जाते हैं। राष्ट्रपति के महाभियोग वगैरह का मामला इसमें नहीं आता है, तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहाँ पर बिल्कुल सही है। यह संसदीय प्रक्रिया में भारतीय नवाचार है और वर्ष 1954 से अस्तित्व में आया है, 1954 से यह अस्तित्व में आया है। हालांकि शून्यकाल के विपरीत प्रक्रिया नियमों के में इसका जो है उल्लेख किया गया है, यानी इसका जो उल्लेख है वो प्रक्रिया नियमों में है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन सही है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है आपका पहले का बी वाला, केवल सेकंड। दूसरा प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन सी संसदीय समिति की विशेषता है या है? यह संसद के सदन द्वारा नियुक्त या निर्वाचित की जाती है अथवा जिसे लोकसभा अध्यक्ष या सभापति द्वारा नाम निर्देशित किया जाता है, या भारत के राष्ट्रपति को अपना प्रतिवेदन सौंपती है। इसका एक सचिवालय है जिसकी व्यवस्था संसदीय कार्य मंत्रालय द्वारा की जाती है। आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, संसदीय समिति संसद के सदन द्वारा नियुक्त या निर्वाचित होती है अथवा जिसे लोकसभा अध्यक्ष या फिर सभापति के द्वारा नाम निर्देशित किया जाता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहां पर आपका सेकंड वाला जो कथन है ये सही नहीं है। देखिए, संसदीय समिति अपना प्रतिवेदन सदन को अथवा लोकसभा अध्यक्ष या फिर राज्यसभा में सभापति को प्रस्तुत करती है। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यहां पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी सही नहीं है। इसका एक सचिवालय होता है जिसकी व्यवस्था जो है लोकसभा या राज्यसभा द्वारा की जाती है, ना कि संसदीय कार्य मंत्रालय द्वारा की जाती है। तो यहां पर आपका तीसरा वाला भी गलत हो जाएगा। यहां पर आपका केवल पहला वाला कथन सही है। आपका सही आंसर है सेकंड का ए, केवल एक। तीसरा प्रश्न है आपका, ग्राम न्यायालयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इसके पीठासीन अधिकारी यानी न्यायाधिकारी की नियुक्ति उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्य सरकार द्वारा की जाती है। यह एक चल न्यायालय यानी मोबाइल कोर्ट है और यह फौजदारी एवं दीवानी दोनों न्यायालयों की शक्तियों का प्रयोग करता है।
देखिए, आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। ग्राम न्यायालयों की अध्यक्षता एक न्यायाधिकारी द्वारा की जाती है, जिन्हें प्रथम श्रेणी के न्यायिक दंडाधिकारी यानी मजिस्ट्रेट के समान शक्ति, वेतन और लाभ प्रदान किए जाते हैं। ऐसे न्यायाधिकारी की नियुक्ति राज्य सरकार द्वारा संबंधित उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला जो कथन है ये भी सही है। देखिए, यह एक चल न्यायालय यानी मोबाइल कोर्ट है और यह फौजदारी और दीवानी दोनों न्यायालयों की शक्तियों का ये प्रयोग करता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। तो यहाँ पर ग्राम न्यायालयों के बारे में आपके दोनों ही कथन सही हैं। तो आपका सही आंसर है यहाँ पर तीसरे का सी, यानी एक और दो दोनों। चौथा प्रश्न है आपका, हाल ही में सुर्खियों में रहे प्रत्यर्पण अधिनियम उन्नीस सौ बासठ के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। यह अधिनियम प्रत्यर्पण संधि को भारत द्वारा किसी विदेशी राज्य के साथ की गई संधि या समझौते के रूप में परिभाषित करता है, जिसमें 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की गई संधियां भी सम्मिलित हैं। अधिनियम के अंतर्गत जांचाधीन एवं विचाराधीन अपराधियों के मामले में भी प्रत्यर्पण अनुरोध किया जा सकता है। भारत में गृह मंत्रालय प्रत्यर्पण के लिए नोडल प्राधिकारी है। देखिए, जो आपका प्रत्यर्पण अधिनियम उन्नीस सौ बासठ है, तो यह अधिनियम भगोड़े अपराधियों के प्रत्यर्पण से संबंधित विदेशी राज्य के साथ भारत द्वारा की गई संधि, समझौते या व्यवस्था के रूप में प्रत्यर्पण संधि को परिभाषित करती है और इसमें 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की गई संधियां भी सम्मिलित हैं जो भारत में लागू और इस पर बाध्यकारी हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन जो है ये बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। देखिए, यहाँ पर बताया गया कि अधिनियम के अंतर्गत जांचाधीन, विचाराधीन अपराधियों के मामले में भी प्रत्यर्पण अनुरोध किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही नहीं है। देखिए, भारत में यहाँ पर बताया गया कि भारत में गृह मंत्रालय प्रत्यर्पण के लिए नोडल प्राधिकारी है, ये गलत है। भारत गणराज्य की ओर से प्रत्यर्पण के लिए अनुरोध केवल भारत सरकार के काउंसलर, पासपोर्ट एवं वीजा प्रभाग और विदेश मंत्रालय द्वारा किया जा सकता है, जो औपचारिक रूप से राजनयिक माध्यमों से अनुरोधित राष्ट्र को प्रत्यर्पण का अनुरोध प्रस्तुत करता है। यानी इसके लिए गृह मंत्रालय प्रत्यर्पण का ये अनुरोध नहीं करता है, बल्कि यहाँ पर विदेश मंत्रालय है, भारत सरकार का काउंसलर है, पासपोर्ट एवं वीजा प्रभाग है, ये तीनों हैं। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है चौथे का बी, केवल एक और दो। पांचवा प्रश्न है आपका, नगरीय शासन के प्रकारों में से एक टाउनशिप के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इसे बड़े सार्वजनिक उद्यमों द्वारा अपने कर्मचारियों और श्रमिकों को नागरिक सुविधाएं प्रदान करने हेतु स्थापित किया जाता है। राज्य सरकार टाउनशिप के प्रशासन प्रबंधन हेतु एक नगर प्रशासक की नियुक्ति करती है। इसमें कोई निर्वाचित सदस्य नहीं होता है।
देखिए यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। भारत में आठ प्रकार के शहरी स्थानीय शासन निकाय हैं, जिनमें नगर निगम, नगर पालिका, अधिसूचित क्षेत्र समिति, नगरीय क्षेत्र समिति, छावनी बोर्ड, टाउनशिप, बंदरगाह न्यास और विशेष प्रयोजन के लिए गठित एजेंसी हैं। टाउनशिप एक प्रकार का शहरी शासन निकाय है जिसकी स्थापना बड़े सार्वजनिक उद्यमों द्वारा संयंत्र के समीप स्थित आवासीय कॉलोनियों में रहने वाले कर्मचारियों और श्रमिकों को नागरिक सुविधाएं प्रदान करने के लिए की जाती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये सही नहीं है। देखिए यहाँ पर बोला गया राज्य सरकार टाउनशिप के प्रशासन प्रबंधन हेतु एक नगर प्रशासक की नियुक्ति कर दी, ये गलत है। देखिए यहाँ पर नगर प्रशासक की जो नियुक्ति है ये उपक्रम द्वारा टाउनशिप के प्रशासन प्रबंधन हेतु एक नगर प्रशासक की नियुक्ति की जाती है, यानी जो भी उपक्रम जिसके बगल में ये स्थापित किया गया है तो उस उपक्रम के द्वारा इसके प्रशासक की नियुक्ति की जाती है, ना कि राज्य सरकार के द्वारा। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। नगर प्रशासक को कुछ इंजीनियर तथा अन्य तकनीकी एवं गैर तकनीकी कर्मचारियों के द्वारा सहायता प्रदान की जाती है और इस प्रकार शहरी शासन के टाउनशिप प्रारूप में कोई निर्वाचित सदस्य नहीं होता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका केवल एक और दो यानी एक और तीन कथन सही है, तो आपका सही आंसर है पांचवें का डी, केवल एक और तीन। छठवां प्रश्न है आपका, अध्यादेश प्रख्यापित करने की राष्ट्रपति की शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इसके द्वारा संसद के किसी भी अधिनियम को निरसित या संशोधित किया जा सकता है, इसे भूतलक्षी प्रभाव से लागू किया जा सकता है, इसे सामान्य परिस्थितियों में राज्य सूची में प्रकटित विषयों पर जारी किया जा सकता है। देखिए संविधान का जो अनुच्छेद एक सौ तेईस है यह राष्ट्रपति को संसद के विश्रांति काल के दौरान अप्रत्याशित या अविलंबनीय महत्व के मामलों से निपटने के लिए अध्यादेश प्रख्यापित करने की शक्ति प्रदान करता है और इन अध्यादेशों का वही बल और प्रभाव होता है जो संसद के अधिनियम का होता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। राष्ट्रपति जो है संसद के किसी भी अधिनियम या किसी अन्य अध्यादेश को निरसित या संशोधित करने के लिए किसी अन्य सामान्य अधिनियम की तरह अध्यादेश प्रख्यापित कर सकता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका दूसरा वाला जो कथन है ये वाला कथन भी सही है। देखिए इसे भूतलक्षी प्रभाव से लागू किया जा सकता है, यानी राष्ट्रपति इसे भूतलक्षी प्रभाव से अध्यादेश प्रख्यापित कर सकता है, यानी किसी पिछली तारीख से भी इसको लागू किया जा सकता है, यानी अर्थात इसे परवर्ती तिथि से भी लागू किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन है, इसे सामान्य परिस्थितियों में राज्य सूची में प्रकटित विषयों पर जारी किया जा सकता है, ये गलत है। देखिए राष्ट्रीय आपात के दौरान संसद को राज्य सूची में प्रकटित किसी भी विषय पर विधि बनाने की शक्ति प्राप्त हो जाती है और राष्ट्रीय आपात की उद्घोषणा के प्रवर्तन के दौरान यदि संसद सत्र में नहीं है तो राष्ट्रपति जो है राज्य सूची के विषयों पर भी अध्यादेश प्रख्यापित कर सकता है। तो यहाँ पर बोला गया इसे सामान्य परिस्थितियों में राज्य सूची पर प्रकटित विषयों पर जारी किया जा सकता है, ये गलत है। नहीं, सामान्य परिस्थितियों में नहीं, बल्कि राष्ट्रीय आपात के दौरान जब संसद भी भंग हो चुकी है, तो उस दौरान भी राष्ट्रपति से जारी कर सकता है। तो सामान्य परिस्थिति का मतलब क्या है कि जब संसद की कार्रवाई चल रही हो वो सामान्य परिस्थिति है, असामान्य परिस्थिति में भी इसे राष्ट्रपति जारी कर सकता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है छठवें का ए, केवल एक और दो। यानी यहाँ पर तीसरे वाले का मतलब ये है कि राष्ट्रपति जो है, राष्ट्रपति जब संसद भंग हो उस स्थिति में भी राज्य सूची में जो विषय हैं उन पर अध्यादेश प्रख्यापित कर सकता है। यहाँ पर कहने का मतलब ये है। तो आपका सही आंसर है छठवें का ए। सातवां प्रश्न है आपका, लोक लेखा समिति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, ये आपको बताना है। इसका गठन सर्वप्रथम भारत सरकार अधिनियम 1935 के प्रावधानों के अंतर्गत किया गया था। किसी मंत्री को इसके सदस्य के रूप में निर्वाचित नहीं किया जा सकता है। इस समिति में राज्यसभा का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है। यह संसद की सबसे बड़ी समिति है। देखिए, लोक लेखा समिति का गठन सबसे पहले 1921 में भारत सरकार अधिनियम 1919 के प्रावधानों के तहत किया गया। यानी जो भारत सरकार अधिनियम 1919 था, इसके प्रावधानों के तहत इसका गठन किया गया। तो आपका पहला वाला ए वाला कथन तो गलत हो जाएगा। यहां पर आपका सेकंड वाला यहां पर बोला गया है किसी मंत्री को इसके सदस्य के रूप में निर्वाचित नहीं किया जा सकता है। यहां पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है, यानी कोई भी मंत्री जो है इसके सदस्य के रूप में निर्वाचित नहीं किया जा सकता है। तो यहां पर बी वाला जो कथन है ये सही है। इस समिति में राज्यसभा का कोई प्रतिनिधित्व नहीं होता है, देखिए गलत है। देखिए वर्तमान में इसमें 22 सदस्य होते हैं, तो 22 में से 15 जो है लोकसभा से आते हैं और 7 जो है राज्यसभा से आते हैं। तो यहां पर आपका सी वाला कथन ये भी गलत हो जाएगा। डी वाला है कि ये संसद की सबसे बड़ी समिति है, देखिए ये भी गलत है। देखिए ये संसद की सबसे बड़ी समिति नहीं है। जो आपकी विभागीय समितियां होती हैं, विभागीय स्थायी समितियां जो होती हैं, विभागीय स्थायी समितियां जो हैं वो संसद की सबसे बड़ी समितियां होती हैं। तो यहां पर आपका डी वाला कथन गलत हो जाएगा। तो यहां पर आपका सही आंसर है सातवें का बी वाला। आठवां प्रश्न है आपका, निर्गम मत सर्वेक्षण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। पहला है निर्गम मत सर्वेक्षण इस संदर्भ में एक जनमत सर्वेक्षण है कि किसी निर्वाचन में एक राजनीतिक दल या उम्मीदवार की पहचान के संबंध में मतदाताओं ने कैसा व्यवहार प्रदर्शित किया है। कोई भी व्यक्ति कोई निर्गम मत सर्वेक्षण नहीं करेगा और उसके परिणाम का निर्वाचन आयोग द्वारा अधिसूचित निर्वाचन अवधि के दौरान प्रकाशन नहीं करेगा। देखिए निर्गम मत सर्वेक्षण का मतलब है एग्जिट पोल। आसान शब्दों में इसको तो आपने सुना ही होगा, एग्जिट पोल। एग्जिट का मतलब क्या होता है कि एकदम सटीक, जैसे अपना टीवी चैनल वगैरह बता देते हैं कि भाई इतनी सीटें इस पार्टी की आएंगी, फलानी पार्टी जीतेगी या फलानी पार्टी हारेगी। तो ये जो एग्जिट पोल है इसके बारे में कुछ भी प्रावधान है, यानी एग्जिट पोल जो है इलेक्शन के दौरान नहीं लाया जा सकता है और इलेक्शन खत्म होने के कुछ घंटे बाद इसको जारी किया जा सकता है, पहले जारी नहीं हो सकता है ये। तो यहाँ पर वही है, देखिए निर्गम मत सर्वेक्षण जो है यानी एग्जिट पोल जो है एक जनमत सर्वेक्षण है जो कि किसी निर्वाचन में मतदाताओं ने या सभी मतदाताओं ने कैसे मतदान किया है या किसी निर्वाचन में सभी मतदाताओं ने एक राजनीतिक दल या उम्मीदवार की पहचान के संबंध में कैसा व्यवहार प्रदर्शित किया है, ये प्रदर्शित करता है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। देखिए जो आपकी लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन है, तो उन्नीस सौ इक्यावन की यहाँ पर एक धारा है एक सौ छब्बीस ए। तो इस धारा एक सौ छब्बीस ए में स्पष्ट रूप से कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति कोई निर्गम मत सर्वेक्षण यानी कोई एग्जिट पोल नहीं करेगा और किसी निर्गम मत सर्वेक्षण के परिणाम का ऐसी अवधि के दौरान जो निर्वाचन आयोग द्वारा इस संबंध में अधिसूचित की जाए, प्रिंट या इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के माध्यम से प्रकाशन या प्रचार या किसी भी प्रकार की अन्य रीति से प्रसार नहीं करेगा। यानी कहने का मतलब क्या है, जब तक चुनाव संपन्न नहीं हो जाते हैं तब तक कोई भी एग्जिट पोल जारी नहीं करेगा। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। तो यहां पर आपका एक और दो दोनों ही कथन सही हैं, तो आपका सही आंसर है आठवें का सी, यानी एक और दो दोनों। नौवां प्रश्न है अब आपका, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन यहां पर सही है। पहला है, संसद सदस्यों को पूर्व सूचना दिए बिना मामले उठाने में सक्षम बनाने हेतु संविधान में शून्यकाल का प्रावधान किया गया है। अगला है, संसद के प्रश्नकाल के दौरान सभी प्रकार के प्रश्नों के लिए केवल मौखिक उत्तर देने की आवश्यकता होती है ताकि पूरक प्रश्न पूछे जा सकें। देखिए, भारतीय संविधान और प्रक्रिया नियमों में शून्यकाल का उल्लेख नहीं है। इस प्रकार यह पूर्व सूचना दिए बिना मामलों को उठाने के लिए संसद सदस्यों के लिए उपलब्ध एक अनौपचारिक उपकरण है। यानी यहाँ पर शून्यकाल की जो चर्चा हो रही है ये एक औपचारिक उपकरण नहीं है बल्कि एक अनौपचारिक उपकरण है। यानी कि जीरो आवर जो है इसकी चर्चा जो है कहीं भी संविधान की प्रक्रिया या नियमों में नहीं है। तो आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पे लिखा हुआ है संसद सदस्यों को पूर्व सूचना दिए बिना मामले उठाने में सक्षम बनाने हेतु संविधान में शून्यकाल का प्रावधान किया गया है। संविधान में ऐसा कोई प्रावधान नहीं किया गया है। आपका सेकंड वाला जो कथन है ये भी सही नहीं है। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि संसद के प्रश्नकाल के दौरान सभी प्रकार के प्रश्नों के लिए केवल मौखिक उत्तर देने की आवश्यकता होती है ताकि पूरा प्रश्न पूछे जा सकें। देखिए यहाँ पर प्रश्नकाल में तीन प्रकार के प्रश्न होते हैं। एक तो तारांकित प्रश्न होते हैं, दूसरे अतारांकित होते हैं, तीसरे अल्प सूचना प्रश्न होते हैं। तो तारांकित प्रश्नों का उत्तर मौखिक रूप से देना होता है और इनके बाद पूरा प्रश्न पूछे जाते हैं। दूसरी ओर जो अतारांकित प्रश्न है इनके लिए लिखित उत्तर देने की आवश्यकता होती है और इसके लिए इसके बाद पूरा प्रश्न नहीं पूछा जा सकता है। अल्प सूचना प्रश्न ऐसा प्रश्न होता है जिसे 10 दिनों से कम समय की पूर्व सूचना देकर पूछा जाता है और इसका उत्तर भी मौखिक रूप से दिया जाता है। लेकिन जो अतारांकित प्रश्न है इसके उत्तर लिखित रूप से दिए जाते हैं और इसके बाद किसी भी प्रकार के पूरा प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा। यानी कि यहाँ पर केवल मौखिक उत्तर नहीं दिए जाते हैं बल्कि मौखिक और लिखित दोनों प्रकार के उत्तर दिए जाते हैं। तो यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही कथन गलत हैं। तो आपका सही आंसर है नौवें का डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। दसवां प्रश्न है आपका, जिला न्यायाधीश के रूप में नियुक्ति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्तें हैं?
वह संघ या राज्य सरकार की सेवा में पहले से ही नहीं होना चाहिए। वह सात वर्ष तक अधिवक्ता या प्लीडर रहा हो, उसकी नियुक्ति के लिए उच्च न्यायालय द्वारा सिफारिश की जानी चाहिए। आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। देखिए, संविधान का जो अनुच्छेद 233 है, यानी 233 में जिला न्यायाधीश की योग्यता के मानदंड बताए गए हैं। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है कि वह संघ या राज्य सरकार की सेवा में पहले से ही नहीं होना चाहिए, तो एक मानदंड ये भी है। सेकंड वाला जो कथन है ये भी सही है, वह जिला न्यायाधीश नियुक्ति होने के लिए केवल तभी पात्र होगा जब वह कम से कम सात वर्ष तक अधिवक्ता या प्लीडर रहा हो। तो यहां पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहां पर आपका तीसरा वाला कथन बिल्कुल सही है, उसकी नियुक्ति के लिए उच्च न्यायालय ने सिफारिश की है, तो उस आधार पर भी उसको जो है जिला न्यायाधीश बनाया जा सकता है। तो यहां पर आपका एक दो तीन तीनों ही कथन सही है। तो आपका सही आंसर है दसवें का ए, एक दो और तीन। ग्यारहवां प्रश्न है आपका, संसदीय कार्रवाइयों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। प्रत्येक सदन में गणपूर्ति पीठासीन अधिकारी को छोड़कर सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग होती है। कोई सदस्य भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित भाषा में ही सदन को संबोधित कर सकता है। एक गणपूर्ति की बात करें तो गणपूर्ति सदस्यों की वह न्यूनतम संख्या है जिन्हें सदन द्वारा किसी कार्रवाई को आरंभ करने से पहले सदन में उपस्थित होना अनिवार्य है। तो यह प्रत्येक सदन में सदस्यों की कुल संख्या का दसवां भाग होती है, जिसमें पीठासीन अधिकारी भी शामिल होता है, यानी पीठासीन अधिकारी को छोड़कर नहीं है बल्कि ये भी इसमें इंक्लूड होता है। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। यानी अगर इसका अर्थ देखें तो यदि कोई कार्रवाई आरंभ करनी है तो लोकसभा में कम से कम पचपन कैंडिडेट होना चाहिए और वहीं राज्यसभा में कम से कम पच्चीस कैंडिडेट होने चाहिए, यानी कि राज्यसभा में पच्चीस होने चाहिए कोई कार्रवाई आरंभ करने के लिए, और लोकसभा में पचपन कैंडिडेट होने चाहिए। तो यहां पर आपका पहला वाला कथन गलत हो जाएगा। सेकंड वाला कथन यहां पर यह भी सही नहीं है। देखिए, संविधान में हिंदी और अंग्रेजी को संसद की कार्यवाहियों की भाषा के रूप में प्राधिकृत किया गया है। हालांकि पीठासीन अधिकारी किसी सदस्य को उसकी मातृभाषा में सदन को संबोधित करने की अनुमति दे सकता है। यानी यहाँ पर सेकंड वाला कथन गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर संविधान में जो संसद की कार्रवाइयों की भाषा प्राधिकृत की गई है वो हिंदी और इंग्लिश की गई है, यानी कि हिंदी और इंग्लिश। हालांकि अगर पीठासीन अधिकारी चाहे तो किसी भी सदस्य को उसकी स्थानीय भाषा में बोलने की अनुमति दे सकता है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका एक और दो दोनों ही गलत हैं, तो आपका सही आंसर है ग्यारह का डी, ना तो एक सही है और ना ही दूसरा। बारहवां प्रश्न है आपका, उपर्युक्त में से कोई नहीं, नोटा नन ऑफ the above विकल्प के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। इस विकल्प में मतदाता अपने मत की गोपनीयता बनाए रखते हुए उम्मीदवारों को मत न देने के अपने अधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। उम्मीदवारों को जमानत राशि वापस करने के लिए नोटा विकल्प में डाले गए मतों को डाले गए कुल वैध मतों की गणना में शामिल नहीं किया, किया जाता है। उच्चतम न्यायालय ने निर्णय दिया है कि भारत का निर्वाचन आयोग इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों और मतपत्रों पर नोटा विकल्प प्रदान कर सकता है।
देखिए कई बार क्या होता है कि जो आपकी जो कॉन्स्टिट्यूएंसी की सीट है उस पर जितने भी कैंडिडेट खड़े हैं उनमें से आपको कोई भी पसंद नहीं आता है, तो ऐसी स्थिति में आपको नोटा का विकल्प दिया जाता है, आप नोटा का विकल्प दबा सकते हैं। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। यहाँ पर देखिए सेकंड वाला कथन ये भी सही है, उम्मीदवारों को जमानत राशि वापस करने के उद्देश्य से नोटा विकल्प में जो भी वोट पड़े होते हैं तो नोटा विकल्प में मत देने वाले मतदाताओं को निर्वाचन में खड़े उम्मीदवारों को मत देने वाले वैध मतदाताओं की गणना में शामिल नहीं किया जाता है। और यहां तक कि जो नोटा विकल्प है, मान लीजिए किसी सीट पर नोटा विकल्प पे सबसे ज्यादा वोट पड़ गए, मान लीजिए किसी सीट पर मान लीजिए हजार वोट हैं और हजार में से 600 वोट पड़ गए नोटा पर और 400 वोट पड़े जो भी कैंडिडेट है उनको, तो भी यहाँ पर नोटा विजयी नहीं होगा, तो भी इन कैंडिडेट में जिसको सबसे ज्यादा वोट मिले होंगे वही विजयी घोषित होगा। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी सही है। देखिए यहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने यह आदेश दिया है कि भारत का निर्वाचन आयोग ईवीएम पर या मतपत्रों पर नोटा विकल्प यहाँ प्रदान कर सकता है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपके तीनों ही कथन सही है, तो आपका सही आंसर है बारह का डी, यानी एक दो और तीन। तेरहवां प्रश्न है आपका, संसद निम्नलिखित तरीकों में से किसके माध्यम से सरकार के प्रति अविश्वास व्यक्त कर सकती है? निंदा प्रस्ताव पारित करके, धन्यवाद प्रस्ताव पारित करके, औचित्य का प्रश्न उठाकर, आपको कूट का प्रयोग करके सही उत्तर का चयन करना है। निंदा प्रस्ताव की बात करें तो देखिए इसमें लोकसभा में इसे स्वीकार किए जाने के कारणों का उल्लेख किया जाना चाहिए और इसे किसी भी एक मंत्री या मंत्रियों के समूह या पूरे मंत्रिपरिषद के विरुद्ध लाया जा सकता है। निंदा प्रस्ताव कुछ विशिष्ट नीतियों और कार्यों के लिए मंत्रिपरिषद की निंदा करने के लिए लाया जाता है, यानी कि ये अविश्वास व्यक्त करने का एक साधन है। अगला है आपका धन्यवाद प्रस्ताव पारित करके। देखिए धन्यवाद प्रस्ताव क्या है, प्रत्येक साधारण निर्वाचन के बाद प्रथम सत्र जो होता है तो प्रथम सत्र को और प्रत्येक वित्त वर्ष के प्रथम सत्र को राष्ट्रपति के द्वारा संबोधित किया जाता है। इस संबोधन में राष्ट्रपति पूर्ववर्ती और आगामी वर्ष में सरकार की नीतियों और कार्यक्रमों की रूपरेखा के संबंध में अभिभाषण करता है और राष्ट्रपति के इस अभिभाषण पर संसद के दोनों सदनों में धन्यवाद प्रस्ताव नामक प्रस्ताव के अंतर्गत चर्चा की जाती है और चर्चा के बाद में प्रस्ताव को मतदान के लिए रखा जाता है। तो इस प्रस्ताव का सदन में पारित होना अनिवार्य है, अन्यथा इसका तात्पर्य यह है सरकार पराजित हो जाएगी। तो धन्यवाद प्रस्ताव पारित करके, ये धन्यवाद प्रस्ताव पारित करके अविश्वास व्यक्त नहीं किया जाता है, बल्कि अगर आप इसको नहीं पारित करेंगे तो अविश्वास व्यक्त होगा। औचित्य का प्रश्न उठाकर सदन का कोई सदस्य उस समय औचित्य का प्रश्न उठा सकता है जब सदन की कार्रवाई प्रक्रिया के सामान्य नियमों के अनुसार नहीं चल रही है, यानी सदन की जो कार्यवाही है वो मनमाने ढंग से चल रही है, उस समय औचित्य का प्रश्न उठाया जाता है। तो औचित्य का प्रश्न भी एक अविश्वास व्यक्त करने का साधन नहीं है, यानी अविश्वास व्यक्त करने का एक साधन नहीं है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन ये भी गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपका केवल पहला वाला कथन जो है निंदा प्रस्ताव पारित करके, ये अविश्वास व्यक्त करने का एक साधन है। तो यहाँ पर आपका सही आंसर है तेरह का ए, केवल एक।
चौदहवां प्रश्न है आपका, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही नहीं है, ये आपको बताना है। वह इस शक्ति का प्रयोग अपने विवेकानुसार करता है, उसका निर्णय न्यायिक समीक्षा के अधीन होता है, दया याचिकाकर्ता को मौखिक सुनवाई का कोई अधिकार नहीं है, वह अपने आदेश का कारण बताने के लिए बाध्य नहीं है। देखिए, राष्ट्रपति जो है क्षमादान की शक्ति का प्रयोग केंद्रीय मंत्रिमंडल के परामर्श पर करेगा, न कि अपने विवेक के अनुसार। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। उसका निर्णय न्यायिक समीक्षा के अधीन होता है। राष्ट्रपति की यह शक्ति केवल उन मामलों में न्यायिक समीक्षा के अधीन है जहां उसका निर्णय स्वेच्छाचारी, विवेक रहित, दुर्भावनापूर्ण या भेदभावपूर्ण हो, तो ऐसी कंडीशन में उसकी न्यायिक समीक्षा की जा सकती है। तो यहाँ पर आपका बी वाला कथन ये भी सही है। दया याचिकाकर्ता को मौखिक सुनवाई का कोई अधिकार नहीं है। ठीक है, देखिए यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है कि यहाँ पर कोई मौखिक सुनवाई नहीं होती है कि भाई राष्ट्रपति ने हमारे क्षमादान क्यों नहीं किया, उसका कोई रीजन बताएं, तो ऐसी कोई यहाँ पर सुनवाई नहीं होती है। तो यहाँ पर आपका सी वाला कथन बिल्कुल सही है। वह अपने आदेश का कारण बताने के लिए बाध्य नहीं है। मान लीजिए राष्ट्रपति ने क्षमादान की पहले की याचिका खारिज कर दी है तो दूसरी याचिका दायर कर करके स्टे प्राप्त नहीं किया जा सकता है और ना ही राष्ट्रपति अपने आदेश का कारण बताने के लिए उसको बाध्य किया जा सकता है। तो यहाँ पर आपका डी वाला कथन ये भी सही है। यहाँ पर आपका गलत वाला जो कथन है वो है चौदह का ए, केवल एक। पंद्रहवां प्रश्न है आपका, मंत्रिपरिषद के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पूछा गया है कौन सा कथन सही है। राष्ट्रपति की सिफारिश पर मंत्रिपरिषद द्वारा पुनर्विचार की गई सहायता और सलाह राष्ट्रपति पर बाध्यकारी होती है। संविधान के अनुसार मंत्रिपरिषद द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह की किसी भी न्यायालय में जांच नहीं की जा सकती है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति उत्तरदायी होती है। देखिए जो आपका संविधान का आर्टिकल 74 है, इसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए एक मंत्रिपरिषद होगी जिसका प्रधान प्रधानमंत्री होगा और राष्ट्रपति अपने कृत्यों का प्रयोग करने में ऐसी सलाह के अनुसार कार्य करेगा, यानी कि उनकी जो सलाह होगी उसके अनुसार वो कार्य करेगा। हालांकि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद को ऐसी सलाह पर साधारणतया या अन्यथा पुनर्विचार के लिए कह सकता है, लेकिन अगर पुनर्विचार करने के उपरांत भी मंत्रिपरिषद पुनः वही सलाह देती है तो राष्ट्रपति पर वो बाध्यकारी होती है। तो यहाँ पर आपका पहला वाला कथन बिल्कुल सही है। सेकंड वाला कथन बिल्कुल सही है। देखिए संविधान के अनुसार मंत्रिपरिषद द्वारा राष्ट्रपति को दी गई सलाह की किसी भी न्यायालय में जांच नहीं की जा सकती है। तो यहाँ पर आपका सेकंड वाला कथन ये भी सही है। थर्ड वाला जो कथन है ये गलत है। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से संसद के प्रति नहीं बल्कि लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होती है। तो यहाँ पर आपका तीसरा वाला कथन गलत है। यहाँ पर आपका केवल एक और दो कथन सही है, तो आपका सही आंसर है पंद्रह का सी, केवल एक और दो। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।